तालिबान के जो तर्जमान हैं उन्होंने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान जो है उधर हकीकी तौर पे कोई इस्लामी रियासत नहीं है। तो Probably I don't know what does he want.
तो बनाना चाहते हैं वो?
वो हम बात करेंगे।
What they want, वो कौन है वो कौन है?
वो देखते हैं ना
ये मैं बताता हूँ जी।
भाई वो कौन है?
उनका पहली बात है ना तुक बनता है ना हक पहुंचता है हमारे अंदरूनी मामला
इसके ऊपर मुझे सिर्फ ये तबसरा करना है कि वो शायर ने कहा था ना कि जिन पत्थरों को हमने अता की थी धड़कनें जब बोलने लगे तो हम ही पर बरस पड़े।
ज़बीउल्लाह मुजाहिद का ये जो पॉइंट ऑफ व्यू इसके बारे में क्या कहोगे? ग्वादर की सूरत हाल दोस्तों ये है कि ग्वादर को हक दो की जो तहरीक है आज 26 रोज़ हो गए हैं वो धरना मार के बैठे हुए हैं।
और दाद दीजिए पाकिस्तान के मीडिया को कि जिसने 26 बल्कि आज सताईसवां दिन है वहाँ की औरतें वहाँ के बच्चे वहाँ के बूढ़े पूरा के पूरा ग्वादर शायद पूरा बलूचिस्तान यूँ लग रहा है कि वहाँ पर आके बैठ गया है। इंटरनेशनल मीडिया उनको कवरेज दे रहा है और पाकिस्तान का मीडिया खामोश है।
और इस सब के अंदर इन्होंने अब स्टेटमेंट दे दिया कि हमें सीपैक से चेक पोस्टों के अलावा कुछ नहीं मिला।
इस वक्त तकरीबन 24 दिन से ग्वादर बंद पड़ा और ग्वादर में इतने ज़्यादा हंगामे हो रहे हैं।
तो ग्वादर के लोग शायद ये पहली दफ़ा है ग्वादर की हिस्ट्री में कि मर्द और ख़वातीन दोनों अपने घरों से निकल चुके हैं और एक धरना दिया जा रहा है। ये धरना ऑलमोस्ट एक महीना इसको होने को है।
और अब वहाँ पे कल पर्चे भी कटे हैं कि आईएसआई के खिलाफ बात कर रहे हैं
कि उन्होंने मुल्क के खिलाफ, पाक फौज के खिलाफ यानी पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ और पाकिस्तान के खुफिया इदारों के खिलाफ जो है तकारीर की है।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Hindustan special में आपका स्वागत है दोस्तों। बलोचिस्तान में अब खुलकर लोग पाकिस्तान के खिलाफ खड़े हो चुके हैं। लगभग एक महीने से ये आंदोलन जारी है। पाकिस्तानी मीडिया ये बता रहा है कि अब पाकिस्तान के हालात बहुत गंभीर हो चुके हैं। ग्वादर के लोग सीपैक के खिलाफ धरने पर बैठे हुए हैं और उन्हें आज लगभग एक महीना हो चुका है और इनकी इतनी बड़ी रैलियों से पाकिस्तानी सरकार हिल चुकी है। पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया इस आंदोलन पर कोई खबर नहीं दे रहा क्योंकि सरकार और पाकिस्तानी आर्मी ने इसकी कवरेज करने से मना किया हुआ है। बलोचिस्तान ने अपनी आजादी की मांग बहुत तेज कर दी है और लोग सड़कों पर आ चुके हैं। अपना हक मांगते हुए लोग इमरान खान, आईएसआई और पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ नारे लगा रहे हैं और इसमें पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ भाषण भी दिए जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। Thank you so much.
Taliban के जो तर्जमान हैं उन्होंने ये सारे इंटर रिलेटेड, उन्होंने एक बयान दिया है।
ये सारे इंटर रिलेटेड इश्यूज
उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान जो है उधर हकीकी तौर पे कोई इस्लामी रियासत नहीं है। तो Probably I don't know what does he want.
तो बनाना चाहते हैं वो
वो हम बात करेंगे।
What they want, वो कौन है कौन है?
वो देखते हैं ना।
ये मैं बताता हूँ जी।
भाई वो कौन है?
उनका पहली बात है ना तुक बनता है ना हक पहुंचता है हमारे अंदरूनी मामला
इसके ऊपर मुझे सिर्फ ये तबसरा करना है कि वो शायर ने कहा था ना कि जिन पत्थरों को हमने अता की थी धड़कनें, जब बोलने लगे तो हम ही पर बरस पड़े।
बात है।
ये कल के ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो यहाँ पर फिरते थे, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ये सारी लीडरशिप जो है वो जनरल ज़ियाउल हक के दौर से शुरू होने के बाद जनरल हमीद गुल तक किस तरीके से यहाँ इस्लामाबाद की सड़कों पर फिरते थे, किसको नहीं पता। आज अगर उनको किस्मत ने ये मौका दे दिया है कि वो वहाँ इक़्तिदार संभाल लिया उन्होंने, उन्हें अभी भी कुछ आंख में लिहाज और शर्म चाहिए।
एहसान फरामोश
इससे पहले लेकिन इसमें ज़बीउल्लाह मुजाहिद का क्या करोगे जो उसने कहा है कि जो हुकूमत ऐसे लोगों के हाथों में चली गई है जिसके लिए दीन अहम नहीं है, उनके लिए माल माल बनाना अहम है। ये इमरान खान के बारे में ज़बीउल्लाह मुजाहिद का ये जो पॉइंट ऑफ व्यू, इसके बारे में क्या कहोगे?
देखिए, ये तो एक अमूमी किस्म का बयान उन्होंने दिया।
अमूमी?
जो जो इनका तालिबान का जो कल्चर है जिस तरह का, इसमें टीटीपी
आप उनकी मदद कर रहे हैं, आप उनके लिए इंक्लूसिव दुनिया भर में केस लड़ रहे हैं।
खान साहब दो तीन
ग्वादर की सूरत हाल दोस्तों ये है कि ग्वादर को हक दो की जो तहरीक है, आज 26 रोज़ हो गए हैं वो धरना मार के बैठे हुए हैं और इंसानी हकूक़ का आलमी दिन भी था, उस पर भी बलोचिस्तान की तारीख़ी जो रैली, और रैली में हज़ारों लोग शामिल हैं, माहीगीर शामिल हैं, मज़दूर लोग शामिल हैं, आम आदमी शामिल हैं। जमात इस्लामी के एक रहनुमा हैं मौलाना हिदायत रहमान, वो उसकी क़यादत कर रहे हैं और दूसरी तरफ से बुलीदी साहब उनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं। ज़हूर बुलेदी साहब जी, क्या कहेंगे नवीद आप इस मामले में?
देखें, सबसे पहले तो हमने देखना है कि मामला ये शुरू कहाँ से हुआ। आ, एक असूली सी बात है कि आप एक गेम चेंजर मंसूबे के अंदर हैं, ग्वादर ज़ाहिर है उसका टॉप पॉइंट है। अब वहाँ जब तरक्की हो रही है तो यकसा बुनियादों पर होनी चाहिए। वहाँ जब ये तफावुत देखा गया तो उससे लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा पैदा हुई, जो बिल्कुल फितरी अमल है।
इस वक्त पाकिस्तान के एक शहर में पाकिस्तानियों के साथ जारी है और बड़े अरसे से जारी है, और उस शहर का नाम है ग्वादर। और दाद दीजिए पाकिस्तान के मीडिया को कि जिसने 26 बल्कि आज सताईसवां दिन है, वहाँ की औरतें, वहाँ के बच्चे, वहाँ के बूढ़े, पूरा के पूरा ग्वादर, शायद पूरा बलूचिस्तान यूँ लग रहा है कि वहाँ पर आके बैठ गया। हमने तो ग्वादर के जो मनाजर देखे हुए हैं, वहाँ पर तो टावा टावा कहीं कहीं हमें आदमी नज़र आता है। तो वहाँ पर आप देखें कि ता हद निगाह जो है इंटरनेशनल मीडिया उनको कवरेज दे रहा है और पाकिस्तान का मीडिया खामोश है। पाकिस्तान का मीडिया खामोश, मैं मतलब कह लें कि हर वो इशू जो पाकिस्तान की और पाकिस्तानियत की हसासियत से मुतल्लिक हो, वहाँ पर पाकिस्तान का मीडिया खामोश होता है। कल ग़ालिबन कल या एक दिन पहले लापता अफराद से मुतल्लिक, लापता अफराद का जो आलमी दिन होता है उस हवाले से एक कॉन्फ्रेंस थी जो अख्तर मैंगल साहब होस्ट कर रहे थे, उसको हामिद मीर साहब ने भी ख़िताब किया, मतीउल्लाह जान ने भी ख़िताब किया, और भी बड़े सरकर्दा लोग वहाँ पर थे। उसको मीडिया ने बस वो एक हल्का सा वो कह लें कि ख़बर चलाई है, और जब वो सेंसिटिव बातें शुरू हुई तो मीडिया गायब।
इस वक्त तकरीबन 24 दिन से ग्वादर बंद पड़ा और ग्वादर में इतने ज़्यादा हंगामे हो रहे हैं और इतने ज़्यादा धरने हो रहे हैं कि ग्वादर जो है पूरा मुंजमद है। ग्वादर में जितनी मुझे बताया गया हाईवेज़ हैं, उनके ऊपर ब्लॉकेड्स हैं और उनके ऊपर लोग बैठे हुए हैं और उनका एक 19 डिमांड्स का एक उनका चार्टर है। अब हर एक को अगर किसी को फ़र्ज़ करें मछे मछेरे हैं और उनको प्रॉब्लम है, वहाँ पे किसी किस्म का प्रॉब्लम हो रहा है, उनको कह देना कि जी ये रियासत पाकिस्तानी करा रही है, ये तो पंजाबी खा गया तुम्हारा क्योंकि तुम बलोच हो। और अब वहाँ पे कल पर्चे भी कटे हैं कि आईएसआई के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। तो अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही है, अगर आपको हक नहीं मिल रहा आपका, अगर आपको हुकूमत पाकिस्तान से कोई शिकायत है तो आप आईएसआई के ख़िलाफ़ क्यों बातें कर रहे हैं? इसका पता चलता है कि आप भड़का रहे हैं वहाँ पे लोगों को। और हर वो शख्स जिसको कोई ना कोई शिकायत हो सकती है उसको किसी ना किसी लालच के तहत उनको इकट्ठा किया जा रहा है और उनको वहाँ पे लाया जा रहा है। और अब ये क्राउड्स इग्नोर नहीं हो सकते जो वहाँ पे क्राउड्स हैं। पहले एक उनको समझाना पड़ेगा, जिसको समझ आ जाए ठीक है, नहीं आती तो फिर रियासत को बहरहाल हावी होना है।
इस वक्त ग्वादर के लोग शायद ये पहली दफ़ा है ग्वादर की हिस्ट्री में कि मर्द और ख़वातीन दोनों अपने घरों से निकल चुके हैं और एक धरना दिया जा रहा है। ये धरना ऑलमोस्ट एक महीना इसको होने को है, लेकिन इसकी शिद्दत में कमी वाक़ नहीं हो रही, बल्कि दिन ब दिन ये और बढ़ता जा रहा है। आ, ऐसा लग रहा है कि ग्वादर के समंदर के साथ अवाम का भी एक समंदर जो है वो दूसरे साइड पे बैठा हुआ है। इन्होंने मुल्क के ख़िलाफ़, पाक फौज के ख़िलाफ़ यानी पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के खुफिया इदारों के ख़िलाफ़ जो है तकारीर की हैं। बात यह है कि इस तरह के एफ I Rs तो हिस्ट्री है हमारी, दर्ज होती।